हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सभी लोग। Welcome back to the gameplay video. और आज हम दोबारा से कंटिन्यू करने वाले हैं car for sale simulator 2023। तो लास्ट एपिसोड में आप सभी को याद होगा हम लोग यहाँ पे 50 बुगाटीज चैलेंज कर रहे हैं एंड आज उस चैलेंज का होने वाला है डे नंबर 3। एंड आज अपना प्लान है हम लोग अपनी बुगाटी के फीट में कम से कम 5 से 6 बुगाटीज ऐड करने वाले हैं। Let's see, देखते हैं आज हम लोग कर पाते हैं या नहीं कर पाते। बट कुछ भाई लोग मेरे यहाँ पे पैसे देख के ये बोल रहे थे कि भाई तुमने कौन सा हैक लगाया कि तुम्हारे पास इतने पैसे हैं। भाई वो हैक नहीं है, अगर आप लोग 3-4 दिन गेम खेलोगे तो आप लोग समझ जाओगे कि ये इतने सारे पैसे किस तरीके से कलेक्ट करना है। तो अब यार अपने पास बुगाटीज बाय करने के लिए कम से कम मेरे को 30 लाख डॉलर चाहिए एक बुगाटी के लिए। एंड आज अगर हम लोग 5 बुगाटीज बाय करेंगे तो आप लोग समझ लो 1.5 CR dollars चाहिए। तो वो करने के लिए अपने को क्या करना है, जितने भी car मार्केट्स में हम लोग जाते हैं बुगाटी के साथ साथ वहां पे जितनी भी सुपर कार होती है, लैम्बोर्गिनी हो गई, मैकलारेन हो गई, टेस्ला हो गई, मैं जो है ना सारी की सारी कार्स बाय करता हूं एंड उनको अपने शोरूम पे लाकर बेच देता हूं। इसीलिए जो है ना अपने पास इतना पैसा है कि हम लोग बुगाटी वगैरह ईजिली बाय कर सकते हैं। बट यार आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा प्लान है, मैं जो है ना अपने पीसी वाले गेम्स के लिए नया चैनल बना रहा हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। जिस भी भाई लोगों को पीसी गेम्स देखने में इंटरेस्टेड है तो यार आप लोग जाकर प्लीज उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी इस टोटली अपॉन you, अगर आप लोगों को ओनली मोबाइल गेम्स देखना पसंद है, क्योंकि जैसे ये चैनल जो है मेरा वो ओनली मोबाइल गेम के रिलेटेड है, उसमें पीसी गेम्स डालता हूँ, कोई देखता नहीं है एंड उस कारण से वीडियो की रीच भी नहीं होती। तो अब मैंने फाइनली डिसाइड कर लिया है कि नहीं, पीसी गेम्स के लिए हम लोग अलग चैनल बनाएंगे एंड जल्दी जो है ना उसमें हम लोग वीडियोस वगैरह भी डालना स्टार्ट कर देंगे। अभी हम लोगों ने पास जितने भी सुपर कार्स थी वो हम लोगों ने सेल आउट कर लिया है। यहाँ पे कुछ नॉर्मल कार है जो कि 15,000 20,000 डॉलर्स की हैं, तो उन्हें सेल आउट करते हैं एंड उसके बाद अपना प्लान है आज हम लोग थोड़ा सा ऑप्शन भी चेकआउट करेंगे, क्योंकि ऑप्शन में यार सुपर कार्स आती है एंड वो सुपर कार मेरे को मिल नहीं रही है, जैसे कि अपनी पोर्शे हो गई, निसान जीटीआर हो गई, वो अभी अपने को चाहिए, लगता है काफी ज्यादा टाइम लगेगा। तो ठीक है गाइस, यहाँ पे मैंने लगभग सारी की सारी अपनी सुपर कार बेच दी है एंड यहाँ पे एक मैकलारेन है उसको भी मैं बेचता हूँ एंड फिर उसके बाद हम लोग थोड़ा सा देखते हैं बुगाटीज वगैरह लेने के लिए निकलेंगे। बस दोनों बिक गई। अब ये दो टैक्सी बची हुई हैं तो फटाफट से यार इनकी हम लोग बार्गेनिंग वगैरह नहीं करेंगे, नॉर्मली सेल आउट कर देंगे। तो लगभग हम लोगों ने अपनी सारी की सारी car सेल आउट कर दी है। यहाँ पे दो लैम्बोर्गिनी बची हुई है जो कि मैं अभी ऑप्शन से बाय करके लेके आया था, सो इनको भी हम लोग यहाँ पे फटाफट से, सेल आउट करते हैं। रिपेयर मैं नहीं करा रहा हूँ इन car गाड़ियों को, क्योंकि जब मैंने अपने पास रखना ही नहीं है तो रिपेयर करा के भी कोई फायदा नहीं है। सीधा लाते हैं अपने शोरूम पे रखेंगे एंड उसको जो है ना डायरेक्ट सेल आउट कर देंगे। Let's go.
और आज मेरे पास जितनी भी लैम्बोर्गिनी आई मीन बुगाटीज है ना, वो सारी की सारी मैं अपने शोरूम के फ्रंट में रखने वाला हूँ। एंड लिटरली गाइस वो चीज़ देखने में काफ़ी ज़्यादा मजा आएगा। एंड जब अपने पास 50 बुगाटीज हो जाएगी ना, फिर उसके बाद देखना अपना शोरूम क्या ही बढ़िया लगता है। तो अभी मैंने वहाँ पे लैम्बोर्गिनी रखी हुई थी sale में एंड उसके बाद यहाँ पे car मार्केट ओपन हो गया तो, तो मैं फटाफट से car मार्केट में देखने आया। एंड यहाँ पे अपने को एक बुगाटी एंड कुछ मैकलेरन और कुछ अपने को जो है ना यहाँ पे लैम्बो मिली थी। तो अभी हम लोग दोनों को बाय करने का ट्राई करेंगे, बट इसके लिए तो मैं बार्गेनिंग करूंगा। अराउंड एंड अराउंड ये 4 लाख तक की मिल जाती है अपने को। मैंने 4 लाख की खरीदा है क्योंकि 4 लाख से कम करूंगा मैं, सो वो मेरे को देता नहीं है। ओके, यहाँ पे बुगाटी है। बुगाटी का नॉर्मल प्राइस अराउंड 30 लाख है, तो अपन लोग इसको अराउंड कम से कम 50 लाख डॉलर्स में तो ईजिली बेच देंगे। तो 30 लाख मैं देता हूँ डायरेक्ट। क्या इससे हम लोग थोड़ा सा कम करें? मुझे लगता है 30 लाख ही में बुगाटी मिलता है अपने को। चलो इसको भी मैं फटाफट से टो कराता हूँ या फिर खुद बैठ के जाऊँ, टो करा देते हैं, ऐसे करते हैं। अभी मेरे को दो car और देखनी है। ओके सो अभी तो यहाँ पे कोई भी सुपर कार वगैरह है नहीं भाई। ये रही ना, आई थिंक ये मैकलेरन है, नहीं पता नहीं कौन सी है यार, ये मेरे नाम भी समझ में नहीं आता इसका। चलो ले लेता हूँ, 5 लाख डॉलर्स बोल रहे हैं तो अराउंड 4 लाख डॉलर्स में मेरे को ईजिली मिल जाएगा। Let's go. मैं सोच रहा था थोड़ा सा 3,50,000 डॉलर्स में मिल जाए, बट वो देने को तैयार नहीं है। सो अपने को 4 लाख डॉलर्स में करना पड़ेगा। ठीक है, बाय कर दिया मैंने, टो कराता हूँ एंड डायरेक्ट में मिलता हूँ आपको अपने car शोरूम पे। चलो गाइस चलो लेट्स गो. तो अभी मैं यहाँ पे आ चुका था, मैंने एक एक करके अपनी सारी की सारी गाड़ियों को लगाया, बट मेरा प्लान है अपनी जो बुगाटी है ना, तो हम लोग 50 की 50 बुगाटी को रिपेयर करके सेल आउट करेंगे। वैसे मेरा प्लान था इसमें रेड कलर करूं, बट यार सारी की सारी बुगाटी से अगर रेड कलर की होंगी तो मज़ा नहीं आएगा। तो इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। देखो अपने पास बुगाटीज कितनी सारी हो गई। एंड उसके बाद मैं एक और प्लान कर रहा हूँ कि हम लोग पोर्शे का भी करेंगे, पोर्शे का भी चैलेंज करने वाले हैं, क्योंकि पोर्शे अपने को इतनी नॉर्मली मिलती नहीं है। सो भाई पोर्शे का तो मैं 10 पोर्शे करूंगा। ओके, ये जो अपनी दो सुपर कार है, सो उनको हम लोग फटाफट से रिपेयर करते हैं एंड उसके बाद हम लोग इसको लगाते हैं sale में। बट इस गाड़ी का ना एक काफ़ी ज़्यादा पंगा है, जब हम लोग इसको अपने पार्किंग से लेके जाते हैं रिपेयर करने के लिए, भाई तब भी डैमेज होती है। जब रिपेयर करके अपने शोरूम में लेके जाते हैं फिर भी डैमेज होता है, पता नहीं क्यों। इतना भी स्लो लेके चले जाओ ना फिर भी ये डैमेज होगा तो हो गई। ठीक है, बट रिपेयर किया तो, तो देखो थोड़ा सा डैमेज यहाँ पे हुआ, बहुत ज़्यादा स्लो निकाला है फिर भी डैमेज हुआ। अब यहाँ पे से लेके जा रहा हूँ ना, फिर डैमेज होगा, फिर डैमेज होगा और यहाँ पे भी डैमेज होगा। भाई इतनी जगह में डैमेज हो रही है ना ये गाड़ी, क्या ही बताऊं। इसके प्रॉब्लम ही है। ओके यहाँ पे अपनी लैम्बो खरीदने के लिए कुछ लोग आए हुए हैं, आई मीन कस्टमर्स। सो अपनी लैम्बो भी मैं सेल आउट करूंगा एंड इसको भी मैं रिपेयर करके लेके जाऊं। यार फ़ायदा तो कुछ है नहीं रिपेयर करके, क्योंकि जब मैं अपने शोरूम पे लेके आऊँगा तब भी ये जो है ना ख़राब हो जाएगा। तो ऐसे करते ना हम लोग इसको डायरेक्ट ही बेच दें। नहीं यार रिपेयर करके बेचेंगे, क्योंकि गंदी भी काफ़ी ज़्यादा है। अगर गंदी गाड़ी हम लोग सेल आउट करते हैं सो उसका अपने को काफ़ी कम प्राइस मिलता है। तो मैं रिकमेंड करूंगा आप लोग गाड़ी को रिपेयर करो, वॉश करो एंड उसके बाद सेल आउट करो, तब अपने को अच्छा प्राइस मिलता है। चलो लेट्स गो। ओके मैं इस बार सोच रहा था आराम आराम से लेके चलता हूँ, इसको डैमेज नहीं करना है बिल्कुल नहीं, बट आराम से भी लेके चलो ना फिर भी डैमेज हो ही जाता है। आराम से। ओके अब नहीं हुआ डैमेज, अब मैं काफ़ी ज़्यादा स्लो था, बट यहाँ पे तो देखो हंड्रेड वन परसेंट हो गया। चलो आराम से लेके चलूँगा, हो गया डैमेज। देखो भाई तीन जगह पे डैमेज हो गई, बट कोई टेंशन नहीं। इसको यहाँ पे रखो एंड चारों की चारों गाड़ियों को ना मैं सेल में लगाता हूँ। और ऐसे करते ना यार नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ओनली बुगाटीज बाय करेंगे एंड मैं ऑफलाइन खेल के इतना पैसा जमा कर लूंगा कि हम लोग जो है ना ओनली बुगाटीज बाय करें एंड उसी वीडियोस में जो है ना हम लोग सारी की सारी बुगाटी सेल आउट करेंगे। क्या बोलते हो गाइज, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना अगर ये चीज़ हम लोग करते हैं। तो यहाँ पे अपनी गाड़ी है जो कि पाँच लाख डॉलर्स में मैंने ली थी, अराउंड दस लाख डॉलर्स में तो मैं सेल आउट करूंगा। भाई दस लाख देने को तैयार नहीं है, चल तू ऐसे कर आठ लाख ही दे दे। सात लाख वैसे भी बोल रहा है तो आठ लाख में मिल जाएगा। ओके सो अभी तो कस्टमर है नहीं। ओके मैंने इनको सेल में ले लगाया, इसको तो मैं दस लाख में लगा। वैसे आठ लाख इसका नॉर्मल प्राइस है तो आठ लाख में ही लगाएंगे, ज़्यादा महंगा करके भी कोई फ़ायदा नहीं है, वो बार्गेनिंग करके उतना ही लेके आ जाएगा। चल भाई आ गया है कस्टमर बहुत जल्दी। नहीं भाई आठ लाख डॉलर से कम में तो मैं देगा नहीं, लेना है तो लो, नहीं लेना तो नहीं लो। तो ओके यार वहाँ पे अपनी सारी की सारी कार्स बिक चुकी है एंड उसके बाद मैं दोबारा से पहुंचा यहाँ पे कार मार्केट में एंड आज जो है ना अपना लक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था। अपने को यहाँ पे कम से कम दो से तीन लैम्बो मिली। लैम्बो बोले तो पैसा, चौदह लाख डॉलर्स में इजीली अपने को लैम्बोर्गिनी मिल जाती है। एक लैम्बो ये रहा भाई, कभी ऐसा भी दिन आएगा कि अपने को तीन तीन बुगाटीज मिलेगी? मुझे नहीं लगता तीन तीन बुगाटीज मिलेगी अपने को। बस कार मार्केट में एक बुगाटी से ज़्यादा तो कभी मिला ही नहीं। कभी कभार लग रहा था कि अपने को ना बुगाटी ज़्यादा मिल गई, बट यहाँ पे तो देखो भाई चार लैम्बो है। बट कोई टेंशन नहीं, मैं चार के चारों लैम्बो जो है ना बाय कर लूँगा। ये इसको भी बाय कर लेते हैं वैसे भी। आ, पाँच लाख डॉलर्स बोल रहा है तो चार लाख डॉलर्स में मैं बाय करूँगा एंड उसके बाद जो है ना, नहीं ये लैम्बो है ना, हाँ लैम्बो है ये तो।
चौदह लाख डॉलर्स में ही लेता। तो अभी मैंने यहाँ पे ये लैम्बो भाई चौदह लाख डॉलर्स में देने को तैयार नहीं है ये। अब दोबारा से चौदह लाख बोलता हूँ, देखते हैं कितने में। नहीं दे रहा है, नहीं दे रहा है नॉनसेंस, ये नॉनसेंस प्राणी चौदह लाख डॉलर्स में नहीं दे रहा है। तो पंद्रह करते हैं, चलो अठारह करते हैं, पंद्रह कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा। ओके दे दिया भाई। चलो इसको मैं डायरेक्ट टो कराता हूँ एंड उसके बाद एक और लैम्बो है। अरे भाई एक बुगाटी और मिल गई अपने को, वो भी मैं बाय करेगा अभी। इसको भी अठारह लाख डॉलर्स में बोलता हूँ, दे देगा अठारह लाख डॉलर्स में, ज़्यादा बार्गेनिंग नहीं करेगा। ठीक है मिल गई डायरेक्ट टो। ओके और तो कोई सुपर कार है नहीं यहाँ पे, बाकी बस एक बुगाटी बची हुई है, मैंने वहाँ पे देख लिया ऑलरेडी। सो और तो नहीं है। चलो इसी को बाई कर लेते हैं अराउंड थर्टी लाख डॉलर्स में। फोर्टी लाख डॉलर्स मेरे को मांग रही है, बट इतना कौन देता है भाई, इतना पैसा नहीं है अपने पास। अट्ठाईस लाख में बोलूंगा, देते हैं, देती है कि नहीं देती, वैसे दे देगी मेरे को लगता है। ओके सो अपने को एक बुगाटी और मिल गई एंड आज जो है ना अपने कम से कम दो बुगाटीज दो बाई कर ली है। एंड यहाँ पे अपनी लैम्बो जो है उनको मैं डायरेक्ट टो कराता हूँ अपने बेस, I mean अपने शोरूम पे। चलो अभी हम लोग चलते हैं, कुछ गाड़ी है अपने पास उनको सेल आउट करेंगे। बट ऐसे करते ना, और भाई आज का दिन तो देखो अपने को चार लैम्बो मिली है वहां से, चार लैम्बो गाइज। ओके कस्टमर्स हैं, आ, इन गाड़ियों को मैं सेल आउट करता हूँ। आठ लाख डॉलर्स, भाई ये सात लाख, सात लाख पचास हज़ार डॉलर्स बोल रहा है, बट नहीं इतने में नहीं, आठ लाख डॉलर्स में ही बेचेगा मैं। नौ लाख बोले एक बारी। ओके यार नौ लाख में बिक गई, मतलब मैं एक एक लाख डॉलर का लॉस कर रहा था अपना। मैं आठ लाख डॉलर्स में इसको बेच रहा था, तो उसके बाद मैं चारों की चारों लैम्बो अपनी यहाँ पे लेके आया एंड मैंने फाइनली डिसाइड करा यार इनको भी मैं फटाफट सेल आउट करता हूँ। सो एक बार ही हम लोग दोबारा से कार मार्केट में जाने का ट्राई करेंगे, क्या पता अपने को वहाँ पे और बुगाटीज मिल जाए। तो फटाफट से यहाँ पे जितनी भी अपने पास लैम्बो है ना उन सब की सबको मैं तीस लाख डॉलर्स में सेल में लगाऊंगा, कम से कम अट्ठाईस लाख डॉलर्स तो अपने को चाहिए। ठीक है तो ठीक है, आराम आराम से जो है ना मैं सब गाड़ियों को यहाँ पे सेल में लगाता हूँ और फिर उसके बाद चलते हैं हम लोग कार मार्केट में कार बाई करने के लिए। तो भाई इनको सेल करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि भाई जीरो ना जो है ना गिरना पड़ता है। कहीं तीस लाख की सेल में लगा रहा हूँ, गलती से वो तीन लाख में लग गई तो अपने को काफ़ी बड़ा लॉस हो जाएगा। सो इसीलिए जो है ना थोड़ा सा सोच समझ के लगाना चाहिए। एंड यहाँ पे देखो भाई कार बिकाने के लिए लगाया नहीं एंड कस्टमर ऑलरेडी कितने सारे आ चुके हैं, बट कोई टेंशन नहीं भाई। तेईस लाख डॉलर्स बोल रहा है, तेईस लाख में तो मैंने खरीदी नहीं है, तेरे को कैसे दे दूँ, अट्ठाईस लाख में खरीद बेचूंगा मैं।
अट्ठाईस लाख में नहीं खरीदेगा तो छब्बीस लाख, छब्बीस लाख नहीं तो बाईस लाख, कुछ इस तरीके से हम लोग, अरे भाई बिक गई, मतलब काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो गया अपना। अठारह में हम लोगों ने खरीदी है एंड अट्ठाईस में हम लोग सेल कर रहे हैं, तो कम से कम टेन लाख डॉलर्स का प्रॉफिट। लेट्स गो भाई, आज तो पैसा ही पैसा, चांदी चांदी। ज़्यादा बार्गेनिंग नहीं करनी है, बस अट्ठाईस लाख डॉलर्स एक लास्ट प्राइस है। आप लोग इससे एक भी डॉलर्स बढ़ाओगे ना तो वो बार्गेनिंग करेगा। तो अपने को प्राइस पता चल चुका है, तो हम लोग बार्गेनिंग ज़्यादा करेंगे नहीं। एंड फाइनली उसके बाद मैं यहाँ पे गया था, ये बुगाटी हम लोगों ने जो पिछले car मार्केट से बाई किया था। एंड अपना प्लान है जितनी भी अपने पास बुगाटीज है ना वो एक एक करके मैं सारे के सारे अपने शोरूम पे रखता हूँ। एंड फाइनली यार यहाँ पे देखो मैंने कितनी सारी बुगाटीज जो है ना अभी रखी हुई है। एंड मेरा प्लान है मैं यहाँ पे जो है ना अपना जितना भी पार्किंग एरिया है जहाँ पे मैं car पार्क करता हूँ वो मेरे को पूरा का पूरा बुगाटीज से भरना है। क्या हम लोग कर पाएंगे? देखो एक सेक्शन में कम से कम छह गाड़ियां हैं, छः छः बारह अठारह चौबीस, अराउंड तीस गाड़ियां आ पाएंगी। देखते हैं गाइस कितनी गाड़ी आ पाएगी, फिर उसके हिसाब से हम लोग आगे प्लान करेंगे अपने को क्या करना है। बट अभी रात हो चुकी है, मैं जाता हूँ फटाफट से सोता हूँ एंड मॉर्निंग में हम लोग car ऑप्शन में जाकर देखेंगे, क्योंकि अभी मैं दो तीन car ऑप्शन में गया था सो मुझे कोई खास car तो मिली नहीं। एंड आज जाकर देखता हूँ क्या पता अपने को कोई खास car मिल जाए तो वो हम लोग बाय करेंगे। एंड यहाँ पे गलती से जो है ना मैं car मार्केट में आ गया, मुझे जाना था ऑप्शन में बट आ गया मैं car मार्केट में। तो चलो ऑप्शन में जाते हैं एंड गाड़ियां बाय करके लाते हैं अपने के लिए। Okay so finally car market पे हम लोग पहुंच चुके हैं। एंड सबसे पहले तो मेरे को टिकट लेना है। भाई मैं थोड़ा सा लेट तो नहीं हुआ? ओके भाई अभी तो टाइम बहुत ज़्यादा है, तो मेरे को कम से कम दो ढाई मिनट वेट करना पड़ेगा यहाँ पे। तो सीट में बैठ जाता हूँ एंड तब तक वेट करता हूँ। तो ओके गाइज यहाँ पे ऑप्शन ओपन हो चुका है। पहले नॉर्मल car है, I am not interested. And दूसरी डॉज वाइपर एस आर टी, भाई ये तो खरीदनी पड़ेगी, बट ये काफ़ी ज़्यादा सस्ती है इसमें। वैसे अपने पीसी वाले car for sale में भाई बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा सस्ती है। दूसरी गाड़ी भी नॉर्मल है, ये भी नहीं चाहिए, चौथी भी नॉर्मल ही है भाई। मतलब car ऑप्शंस में रेयर car मिलता ही नहीं है गाइस। मैंने इतने सारे car ऑप्शंस कर दिए ना यहाँ पे, I don't know क्यों, कहीं मेरा ही ग्लिच तो नहीं है, लगता तो है मेरे को। तो ओके गाइस ये रही अपनी डॉज वाइपर एंड इसको लेके चलते हैं हम आप लोग अपने बेस में। बट हाँ तो मैंने आप लोगों को बता दिया है पीसी गेम्स की वीडियोस जो है ना नए चैनल में आएगी। एंड जिसने भी अभी तक उसको सब, जिसको वीडियोस देखनी है पीसी की तो बेझिझक जाकर सब्सक्राइब कर सकता है। ऐसा फ़ायदा नहीं है भाई तुमने सब्सक्राइब कर दिया, तुम, तुम्हें इंटरेस्ट है ही नहीं, तो मैंने इसीलिए जिसको इंटरेस्ट है वो जाकर सब्सक्राइब कर सकता है। एंड uh, बस और तो कुछ नहीं। एंड वहाँ पे मैं काफ़ी ज़्यादा पीसी गेम्स खेलूँगा जितनी भी मेरे पास है सबकी मैं एक सीरीज़ के तरीके से खेलूँगा उसमें। एंड जो ट्रेंडिंग पीसी गेम्स है वो तो हम लोगों के चलेंगे ही। तो चलिए गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं हम लोग।